बच्चों आप सभी का स्वागत है। तो आज हम लोग पढ़ने वाले यूक्लिड विभाजन एल्गोरिदम क्लास टेंथ का पहला चैप्टर का पहल का वीडियो बना रहा हूँ। वीडियो बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है। यूक्लिड विभाजन एल्गोरिदम क्या होता है, इससे संबंधित प्रश्न कैसे पूछे जाते हैं। यहाँ पर देखो, यूक्लिड विभाजन एल्गोरिदम द्वारा 75 और 250 का मौसम ज्ञात कीजिए, मतलब कैसे प्रश्न पूछे जाते हैं सभी इस वीडियो में हम लोग समझने वाले हैं। ठीक है, तो देखो यहाँ पे क्लास टेंथ यूक्लिड विभाजन एल्गोरिदम है। ठीक है ना, यूक्लिड विभाजन एल्गोरिदम क्या होता है, यहाँ पर सूत्र एक लिखा है भाज्य इक्वल टू भाजक गुणे भागफल प्लस शेषफल, ये क्या है, ठीक है ना। उसके बाद से यहाँ पर दो प्रश्न और आपको दिख रहा होगा, ठीक है, गुणज और गुणनफल में क्या अंतर है। दूसरा का प्रश्न यहाँ पर भाज्य और अभाज्य संख्या कौन सी है। तो देखो यहाँ पे अगर तुम्हें यूक्लिड विभाजन एल्गोरिदम सही से समझना है तो उसके लिए तुम्हें ये प्रश्न तीन गो जन सूत्र है यहाँ पर देखो, सबसे पहले भाज्य वाला, ये वाला, उसके बाद से गुणज, उसके बाद से भाज्य और अभाज्य संख्या, ये आपको समझना पड़ेगा। तो मैं क्या करूंगा, सबसे पहले इसको समझाता हूँ गुणज और गुणनफल में क्या अंतर होता है। ठीक है, देखिए बाबू, सबसे पहले आपको समझना है गुणज, मतलब गुणज क्या है। यहाँ पर देखिए, मतलब गुणज क्या होता है, आपको गुणज समझना है सबसे पहले। तो गुणज को अंग्रेजी में बोलते हैं मल्टीपल, क्या बोलते हैं, मल्टीपल बोलते हैं इंग्लिश में, लेकिन इंग्लिश से हमें कोई मतलब नहीं है। तो समझते हैं गुणज आखिर है क्या। तो देखो बाबू, यहाँ पे गुणज का आम भाषा में बोलते हैं पहाड़ा, टेबल। आप लोग टेबल पढ़े होगे, पहाड़ा पढ़े होगे तुम लोग, ठीक है ना, पहाड़ा पढ़े हो ना। जैसे अगर मान लो बाबू तीन का दो का गुणज, तो दो का गुणज, तो दो का गुणज क्या क्या हो सकता है। देखो दो एक दो हो सकता है, चार हो सकता है, छः हो जाएगा, ऐसे ही आठ हो जाएगा, ऐसे ही दस हो जाएगा, ऐसे ही बाबू बारह हो जाएगा, ऐसे ही चौदह हो जाएगा, ऐसे ही अनंत तक। तो इसका मतलब गुणज की संख्या बाबू अनंत तक ऐसे ही बढ़ता रहेगा, सही है ना। अगर गुणज बोल दे तो ऐसे ही बढ़ता रहेगा। और वही जबकि गुणनखंड क्या होता है, गुणनखंड ध्यान से समझ लो, बहुत ही काम की चीज़ है, बार बार पूछा जाता है। तो यहाँ पर समझते हैं गुणनखंड, ठीक है। तो बाबू गुणनखंड क्या है समझो, जैसे कि गुणनखंड क्या होता है, तो गुणनखंड यहाँ पर देखो, अगर बारह का गुणनखंड पूछे, एग्जाम्पल से समझाऊंगा डायरेक्ट, गुणनखंड, तो बारह का गुणनखंड, तो गुणनखंड का मतलब यह है बाबू, अगर बारह का गुणनखंड पूछा है, इसका मतलब जो बारह संख्या है वो किस किस संख्या के टेबल में आता है, मतलब किस किस संख्या के पहाड़ा में आता है। बिल्कुल आप लोग सावधानी पूर्वक समझो। जैसे बारह का गुणनखंड बोला है यहाँ पर, बारह का गुणनखंड, तो बारह किस किस संख्या के पहाड़े में आता है। तो तुम लोग बोलोगे बारह तो संख्या मतलब एक के पहाड़े में आ जाएगा, देखो यहाँ पर एक बात और समझ लो, किसी भी संख्या का गुणनखंड एक तो होता ही है, तो एक हो जाएगा। उसके बाद से यहाँ पर देखो दो से बारह कट जाएगा तो दो हो जाएगा। फिर से बहुत तीन के पहाड़ा में बारह आता है तो तीन भी कट जाएगा, तीन भी हो जाएगा। चार के पहाड़ा में बारह आता है, चार तीन का बारह तो चार भी हो जाएगा बाबू, पाँच नहीं होगा, छः हो जाएगा, छः के पहाड़ा में बारह आता है। ऐसे ही बारह के पहाड़ा में भी बारह आता है। समझ गए गुणनखंड, समझ गए ना? इसका मतलब बारह के गुणनखंडों की संख्या कितना है, एक है, दो है, तीन है, चार है, छः है, बारह है। एक दो तीन चार छः बारह, एक दो तीन चार छः बारह, तो बारह के गुणनखंडों की संख्या इतनी हो जाएगी, एक दो तीन चार छः बारह, ठीक है। ऐसे ही बाबू अगर बोल दे आठ का गुणनखंड बता दो, तो हम लोग देखेंगे जो संख्या आठ है वो किस किस संख्या के पहाड़ा में आ रहा है। तो आठ का गुणनखंड बाबू तो एक तो होगा ही, ठीक है। उसके बाद से दो भी हो जाएगा क्योंकि दो चौका आठ होता है, उसके बाद से चार हो जाएगा, वो आठ हो जाएगा। तो इसके गुणनखंडों की संख्या कितनी है बाबू, चार है। गुणनखंडों की संख्या कौन हुआ है, चार गो, एक दो तीन चार, दिख रहा है ना, बताओ। तो गुणज और गुणनखंड अति इंपॉर्टेंट था, I hope आपको ये समझ आ गया होगा ये वाला प्रश्न, गुणज और गुण गुणनफल में क्या अंतर होता है, ठीक है ना। गुणनखंड यहाँ पे, यहाँ पर गुणनखंड हो जाएगा, गुणज और गुणनखंड में क्या अंतर है, गुणज और गुणनखंड तुम लोग को समझ आ गया होगा। अब तुम्हें समझना है भाज्य और अभाज्य संख्या कौन सी है, भाज्य और अभाज्य संख्या कौन सी है, ठीक है। तो देखो बाबू यहाँ पे भाज्य संख्या, अब आपको समझना है भाज्य संख्या। अगर गुणनखंड समझ आ गया है तो भाज्य संख्या आसानी से समझ आ जाएगा। भाज्य संख्या, ठीक है। तो भाज्य संख्या क्या है, जिसके दो से अधिक गुणनखंड हो, दो से अधिक गुणनखंड हो, दो से अधिक जिनके भी गुणनखंड होंगे वही आपका भाज्य संख्या होता है, ठीक है। तो भाज्य संख्या क्या है, जिसके दो से अधिक गुणनखंड हो, ठीक है। तो बाबू यहां पर देखो आठ क्या है, भाज्य संख्या है। बोलोगे सर जी क्यों भाज्य संख्या है, ये तो हमें समझाइए। तो आठ भाज्य संख्या इसलिए है क्योंकि आठ के गुणनखंडों की संख्या दो से अधिक है, चार गो है, तो इसीलिए आठ क्या हो जाएगा, भाज्य संख्या। तो एग्जाम्पल में तुम लोग आठ लिख सकते हो, आठ, ठीक है। बारह भी बाबू आपका क्या हो जाएगा, बारह यहाँ पर लिखा है, बारह ये भी भाज्य संख्या है। बोलोगे सर जी एक बारह भाज्य संख्या क्यों है ये तो बताइए, क्योंकि इसके गुणनखंडों की संख्या दो से अधिक है, एक दो तीन चार पाँच छः, तो इसलिए क्या हो जाएगा, ये भी क्या हो जाएगा, ये भी भाज्य संख्या हो जाएगा। तो बारह भी भाज्य संख्या हो जाएगा, आठ भी भाज्य संख्या होगा, ठीक है ना। जिसके भी गुणनखंडों की संख्या एक से अधिक है वो भाज्य संख्या। नौ बाबू यहाँ पर नौ भी भाज्य संख्या होगा, लड़के कंफ्यूज हो जाते हैं नौ है कि नहीं, तो नौ आपका भाज्य संख्या हो जाएगा। कैसे, देखो यहाँ पे नौ के गुणनखंड कितने होंगे बाबू, नौ के गुणनखंड, देख लीजिए क्या होता है नौ के गुणनखंड। तो नौ के गुणनखंड बाबू तो एक तो खुद एक हो जाएगा, ठीक है, उसके बाद सब बाबू तीन हो जाएगा क्योंकि तीन के पहाड़ा में नौ आता है, तीन का नौ, फिर से एक नौ हो जाएगा, नौ के पहाड़ा में नौ। तो यहाँ पर गुणनखंडों की संख्या बाबू तीन गो है, एक दो तीन, तीन है ना, तो इसलिए क्या हो जाएगा नौ भी क्या होगा, भाज्य संख्या है। अब आपको सम, समझना है अभाज्य संख्या क्या होती है, ठीक है। अब आपको समझना है बाबू क्या अभाज्य संख्या। देखो यहाँ पर दिया है भाज्य और अभाज्य संख्या में, भाज्य और अभाज्य संख्या कौन सी है, तो भाज्य संख्या आपको समझ आ गया होगा। अब हम लोग समझते हैं अभाज्य संख्या क्या है। बाबू अभाज्य संख्या क्या है, तो अभाज्य संख्या समझिए यहाँ पे, अभाज्य संख्या देखो गुणनखंड आपको समझ गया तो ये दोनों समझ आ जाएगा। अभाज्य संख्या क्या होता है, अभाज्य संख्या मतलब ऐसी संख्या जिसके केवल केवल दो ही गुणनखंड हो, दो ही गुणनखंड हो, ठीक है ना। गुणनखंड कितने होना चाहिए, मात्र दो गो, ना दो से कम ना दो से ज्यादा। अभाज्य संख्या क्या है, जिसके केवल दो ही गुणनखंड हो, ना दो से कम होना चाहिए ना दो से ज्यादा होना चाहिए, एग्जैक्ट दो होना चाहिए, तो वह संख्या अभाज्य संख्या होती है, ठीक है। समझ आ रहा है ना। जैसे बाबू एग्जाम्पल में देखो, उदाहरण, उदाहरण बाबू यहाँ पर दो, दो अभाज्य संख्या है, ठीक है ना, क्योंकि दो के दो गुणनखंड है, एक तो खुद एक हो जाएगा क्योंकि एक के पहाड़ में अभी हम बोले हैं किसी भी संख्या का गुणनखंड एक तो होता ही, एक, एक खुद दो हो जाएगा, तो गुणनखंड यहाँ पर दो हो गए ना, इसीलिए दो क्या है, अभाज्य संख्या है। ऐसे में वो तीन भी अभाज्य संख्या है, चार नहीं है, पांच अभाज्य संख्या है, उसके बाद सात अभाज्य संख्या है, नौ अभाज्य संख्या नहीं होता है, उसके बाद से ग्यारह अभाज्य संख्या है, ठीक है ना। बिल्कुल आप लोग शांतिपूर्वक समझते रहिए। तो यहाँ पर देखिए दो भी अभाज्य संख्या, तीन भी अभाज्य संख्या, पांच भी अभाज्य संख्या, सात भी अभाज्य संख्या, ग्यारह भी अभाज्य संख्या, ठीक है ना। तो अभाज्य संख्या क्या होता है, जिसके केवल दो ही गुणनखंड हो, ना दो से कम होना चाहिए ना दो से ज्यादा होना चाहिए, ठीक है। अब देखिए, अब ये हम लोग समझते हैं भाज्य बराबर भाजक गुणे भागफल प्लस शेषफल ये क्या है, ठीक है ना। उसके बाद से अंत में हम लोग यूक्लिड विभाजन एल्गोरिथम सही से समझेंगे, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे चलो इसको एक एग्जाम्पल से समझाते हैं बढ़िया से, ताकि आप लोगों को बढ़िया समझ आए। तो देखो यहाँ पे, ठीक है, और यहाँ पर देख लो ये वाला मतलब ट्रिक वाला वीडियो है, मतलब एक गुणा एक लाइन में तुम लोग कैसे कर सकते हो। अगर नहीं देखे हो तो जाकर पिछला वीडियो देखो, ठीक है ना, बहुत ही महत्वपूर्ण ट्रिक है। तो पिछला वीडियो तो जरूर तुम्हें सीखना है अगर एक लाइन में इसको करना है, ठीक है। तो चलो यहाँ पे, यहाँ पर देखिए, जैसे मान लीजिए हमें तीस में भाग देना है बाबू, किससे, पाँच से, ठीक है ना, मतलब समझते रहिए, तीस में हमें पाँच से भाग देना है, तो बोलोगे बाबू पाँच छः के तीस, ठीक है ना। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, घटाते हैं तो इसी का मतलब कट जाएगा पूरा। तो समझो इसी में क्या क्या है, देखो जौन अंदर लिखा होता है ना, ये अंदर है ना, ये अंदर वाला बाबू भाज्य होता है। क्या होता है? भाज्य। तो अंदर वाला ये आपका भाज्य हो जाएगा, आधा जो अंदर आता है तो ये भाज्य हो गया आपका, ठीक है ना। अंदर जो अंदर आता है वो भाज्य होता है, तो ये आपका भाज्य हो गया। जो इधर आता है दाहिने तरफ वो भागफल होता है, ठीक है ना, भागफल। जो दाहिने तरफ आता है वो भागफल होता है, जिसे भाग देते हैं वो भाजक होता है। क्या होता है बाबू? भाजक। जिससे भी भाग दोगे वो भाजक होगा। नीचे जो बचता है वो शेषफल होता है। क्या होता है? शेषफल। तो ये तुम लोग क्या करो, कॉपी में नोट कर लो, यही महत्वपूर्ण है, इसी से सूत्र बना है। तो ये वाला आपका हो गया भाज्य, इधर वाला होगा भागफल, इधर वाला होगा भाजक, नीचे हो जाएगा शेषफल, ठीक है। एक और एग्जाम्पल से यहाँ पर आपको समझा देता हूँ, समझिए। जैसे मान लो बाबू को हमें क्या करना है, उनतीस में सात से भाग देना है। तो बोलोगे सर जी सात चौका अट्ठाईस हो गया आपका, ट्वेंटी एट हो गया ना। अब क्या करो, उनतीस में से अट्ठाईस घटाओ तो एक हो जाएगा। तो शेषफल यहाँ पर देखो, यहाँ पे ध्यान से देखो, आप समझो, नीचे वाला तो शेषफल, शेषफल मतलब नीचे वाला शेषफल हो गया, इधर वाला आपका क्या हो जाएगा, इधर वाला आपका भागफल हो जाएगा, तो भागफल, तो ये शेषफल हो गया, भागफल हो गया, ये आपका क्या होगा, ये भाज्य हो जाएगा, तो ये भाज्य हो जाएगा, और इधर वाला क्या हो जाएगा आपका, भाजक हो जाएगा, तो भाजक। तो चारों से संबंधित जो सूत्र है ना, ये चारों से संबंधित सूत्र जो है, तो वह सूत्र यहाँ पर लिखा है, भाज्य होता है अंदर। ये सूत्र भी तुम्हें अब नोट करना है, ये बार बार यूक्लिड विभाजन एल्गोरिदम में काम आएगा, ठीक है ना। तो भाज्य बराबर हो जाएगा भाजक गुणे भागफल प्लस शेषफल, भाज्य बराबर क्या हो जाएगा, भाजक गुणे भागफल प्लस शेषफल, ठीक है ना। तो ये सूत्र तुम्हें नोट कर लेना, भाज्य बराबर क्या हो जाएगा, भाजक गुणे भागफल प्लस शेषफल, तो ये वाला सूत्र है। अब चलिए सब कुछ आपको समझ आ गया होगा। तो यूक्लिड विभाजन एल्गोरिदम क्या है, डायरेक्ट उसका एग्जाम्पल देखते हैं। एग्जाम्पल नंबर फर्स्ट यहाँ पर लिखा है, ठीक है ना। जितने भी प्रश्न लिए हैं सभी एनसीईआरटी के बुक से लिए हैं, जो आपके Board Exam के लिए महत्वपूर्ण है। तो आपको वीडियो पूरा देखना है, समझना है। यूक्लिड विभाजन एल्गोरिदम द्वारा 75 और 250 का मौसक ज्ञात कीजिए। बहुत बढ़िया प्रश्न है। चलिए, मतलब यूक्लिड विभाजन एल्गोरिदम द्वारा मौसक ज्ञात करते हैं। यूक्लिड विभाजन एल्गोरिदम क्या है बाबू, देखो समझो। यूक्लिड विभाजन एल्गोरिदम द्वारा मौसक ज्ञात करना है तो आम भाषा में समझ लो भाग विधि द्वारा मौसक।
भाग विधि द्वारा मसा, मतलब मसा ज्ञात करना है, एच सी एफ ज्ञात करना है, लेकिन भाग विधि द्वारा, ठीक है ना। यूक्लिड विभाजन एल्गोरिदम द्वारा 75 और 250 का मसा ज्ञात कीजिए। इसका मतलब भाग विधि द्वारा हमें मसा ज्ञात करना है। बताइए, भाग विधि द्वारा मसा बहुत ही आसान है। देखो यहाँ पे सबसे पहले संख्या यहाँ पर 75 है और 250 है, ठीक है। संख्या संख्या आपका 75 और 250 दिया है, 75 दिया है, 250 दिया है। हम क्या करते हैं, बाड़का में छोटका से भाग देते हैं, ठीक है ना। बाड़का में क्या करते हैं, छोटका से भाग देते हैं। तो चलो बाबू भाग देते हैं। दो प्रश्न लिया हूँ, दोनों प्रश्न महत्वपूर्ण है। देखो यहाँ पे तो बाड़का संख्या 250 है, तो बिल्कुल ही बढ़िया से ऐसे लिखिएगा। तो बाड़का संख्या 250, तो 250, ठीक है। 250 में 75 से भाग देंगे, तो 75 से बाबू भाग दे दो। तो देखो बाबू यहाँ पर 25 है, यहाँ पर 7 है। शुरू शुरू देखते हैं भाग, देखो कितने लड़कों को भाग देने में दिक्कत होता होगा, तो उन लोगों के लिए है। यहाँ पर देखो दो, यहाँ पर 25 दिख रहा है, यहाँ पर 7 दिख रहा है। तो 25 में बाबू 7 से क्या करोगे, भाग दोगे, तो कितना आपका हो जाएगा बताइए, सात त्रिका इक्कीस, तो तीन बार में जाएगा यहाँ पे। तो क्या करो, तीन पचे पंद्रह के पाँच हो जाएगा, तीन पचे पंद्रह के पाँच हो जाएगा, हासिल एक, तीन सत्ते इक्कीस एक हासिल लिया बाईस, ठीक है। अब क्या करो, घटा दो बाबू, तो यहाँ पर हो जाएगा, घटाओगे तो क्या करोगे, पाँच हो जाएगा, हासिल होगे तो पाँच, फिर से यहाँ पर दो, और ये आपका कट जाएगा, ठीक है। अब यहाँ पर आ गया पचहत्तर, अब पचहत्तर को यहाँ पर लिखेंगे, देखो यहाँ पर समझो, यहाँ पर भाग दिए हैं तो शेषफल पच्चीस आ गया, आ गया है ना, मतलब भाग दिए हैं तो शेषफल पच्चीस आ गया। फिर से यहाँ पर जो भाजक था जिसे भाग देते हैं उसे भाजक, भाजक को फिर से यहाँ पर उतारोगे जब तक शेषफल शून्य ना आ जाए। तो भाजक को उतार दिए, पचहत्तर को यहाँ पर उतार दिए, तो पच्चीस से तीन बार में पचहत्तर होता है, तो तीन बार में पचहत्तर बाबू, अरे क्या हो जाएगा, कट जाएगा। देखो यहाँ पर पूरा पूरा कट गया, तो जैसे ही पूरा पूरा कट जाएगा तो जो भाजक होता है ना वही क्या होता है बाबू, मौसा होता है। तो यहाँ पर किससे भाग दिए हो, पच्चीस से, इसलिए यहाँ पर इसका उत्तर कितना हो जाएगा, मौसा कितना हो जाएगा बाबू, मौसा आपका हो जाएगा ट्वेंटी फाइव, पच्चीस, ठीक है। मौसा कितना हो जाएगा, पच्चीस हो जाएगा, उत्तर कितना हो जाएगा, पच्चीस, ठीक है। यहाँ पर देखो पच्चीस, यहाँ पर देखो शेषफल जब शून्य हो जाएगा तो जो भाजक होता है, मतलब जिससे जो जो भाग देते हैं जिससे, वही मसा होता है, तो इसलिए मसा यहाँ पर पच्चीस हो जाएगा। चलिए एक प्रश्न देखते हैं, अंतिम प्रश्न है। वीडियो को लाइक वाइक सब कुछ कर देना। यहाँ पर देखो बाबू, यूक्लिड विभाजन परिमेयिका द्वारा का उपयोग करते हुए 420 और 130 का मौसा ज्ञात कीजिए। बहुत ही बढ़िया प्रश्न। तो चलिए यहाँ पे, यहाँ पर लिखा है 420, यहाँ पर लिखा है 130। तो 420 और 130, बड़ा कौन सा है, 420 है, छोटा कौन सा है, 130 है। तो हम क्या करेंगे, बड़के में छोटका से भाग देंगे। तो चलो देते हैं, तो 420 में 130 से भाग देते हैं, ठीक है, चलो बाबू, यहाँ पर बयालीस है, यहाँ पर तेरह दिख रहे हैं, तो तेरह तीर का उनतालीस होता है, ठीक है ना। अगर हिंदी मीडियम वाले हो तो समझो बढ़िया से, अगर यहाँ तक वीडियो देख रहे हैं तो वीडियो पूरा देख लो। तो बयालीस और तेरह, तो तेरह तीर का कितना हो जाएगा बाबू, उनतालीस हो जाएगा। तो तीन से गुणा करोगे तीन में जीरो तो जीरो हो जाएगा, तीन तिरी का नौ हो जाएगा, तीन एक तीन हो जाएगा, ऐसे तो जीरो हो जाएगा बाबू। और बारह में से नौ गया तो तीन हो गया, ठीक है, और ये वाला कट जाएगा। अब तीस यहाँ पर एक सौ तीस है, देखो शेषफल आया तो एक सौ तीस को क्या करेंगे, यहाँ पर उतारेंगे बढ़िया से, तो एक सौ तीस यहाँ पर उतार दोगे सही से, एक सौ तीस, तो यहाँ पर एक सौ तीस, ठीक है। तो बाबू तीन चार बार में जाएगा तो जीरो का जीरो हो जाएगा, चार त्रिका बारह हो जाएगा। तो देखो बाबू जीरो का जीरो, तीन में से दो गया तो एक, एक कट जाएगा। अब तीस है तो तीस का करोगे यहाँ पे उतार दोगे। अब देखो दस तिहाई तीस, कितना आएगा, दस तिहाई तीस। अब तीस पूरी पूरी कट जाएगा, तो जैसे ही पूरी पूरी कटेगा तो जो भाजक होता है वही मसा हो जाएगा। तो मसा कितना हो जाएगा यहाँ पे, दस हो जाएगा, ठीक है। तो यही है यूक्लिड विभाजन एल्गोरिदम द्वारा मसा ज्ञात करना, मतलब भाग विधि द्वारा मसा ज्ञात करना है, ऐसे ही निकलता है। तो वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना, ठीक है ना। तो यह क्लास टेंथ का जिनका भी 2025 में एग्जाम है, तो पहला चैप्टर का पहला वीडियो था, ठीक है ना। ऐसे ही वीडियो मैं बनाऊंगा, पूरा सिलेबस कंप्लीट कराऊंगा, ठीक है ना। तो आपको क्या करना है, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है, वीडियो को शेयर सब कुछ कर देना। Thank you.